तो हे गाईस कैसे हुआ आप लोग स्वागताब का एक और नई वीडियो में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम जिसे डिवैस के बार में बात करेंगे वो है इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला इन्फिनिक्स 05G जो की 2023 का न्यू ओडिशन है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम इसी इन्फिनिक्स के डिवैस में PUBG और BGMI का एक गेमिंग टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि हमें इस डिवैस में बाई डिफोल्ट PUBG और BGMI में क्या ग्राफिक सेटिंग देखने के लिए मिल जाती है उसी के साथ दोस्तो हम इस डिवैस की परफोर्मेस के उपर भी नजे डालेंगे और देखेंगे कि हमें इस डिवैस में गेमिंग करते समय क्या परफोर्मेस देखने के लिए मिल जाती है हमें इस device को इस surprise range के साथ gaming के लिए consider करना सही रहेगा या नहीं अगर हमें इस device की performance के बार में बात करें तो इस device में हमें मीडेटा की तरफ से आने वाली मीडेटा का Demons City 920 की 5G चिपसर देखने के लिए मिल जाएगी जो की 6 nanometer की technology पर काम करती है उसी के साथ दोस्तों दूसरी तरफ अगर हम इस device की बैटरी के बार में बात करें तो इस device में हमें 5000 mh की बैटरी देखने के लिए मिल जाएगी जिसके साथ हमें इस device में 33 वोट की fast charging का स्पोर्ट देखने के लिए मिल जाता है तो चलिए दोस्तों अभी ज़्यादा time देश ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं तो गाइस without wasting the time let's start the video तो दोस्तों साथ ही अगर आप इसे चैनल के उपर पहली बार आए हो तो चैनल को जात से subscribe जुरूड कर लीजिए क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो चैनल के उपर upload करता रहता हूँ उसे के साथ दोस्तों इस device के recording आपका कोई भी सवाल हो कोई भी doubt हो तो आप नीचे comment करके पूछ सकते हो मैं उस सवाल का जबाब देने की पूरी कोशिश करूँगा तो चली दोस्तों सबसे पहले हम इस device में by default PUBG और BGMI में ग्राफिक सैटिंग देख लेते हैं कि हमें इस device में इस performance के साथ ग्राफिक में क्या सैटिंग देखने के लिए मैल जाती है तो उसके लिए सबसे पहले हम जहां जाएंगे सिधा सैटिंग में सैटिंग में जाने के बाद हम जाएंगे सिधा ग्राफिक्स में तो दोस्तों यहां पर अगर हम समूट की बात करें तो समूट में हमें इस device में by default अक्ष्ट्रीम जाने कि 60 पस ओप्शन देखने के लिए मैल जाती है अभी तक हमें इस device में कोई भी समूट में 90 पस का स्पोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता आई होग के फ्यूचर में आने वाले अपडेट के साथ हमें इस device में ग्राफिक्स में कुश अप्रूब देखने के लिए मिल जाए उसी के साथ दोस्तों अगर हम बैलन्स की बात करें तो बैलन्स में हमें अल्टर, HD में हमें अल्टर, HDR में हमें अल्टर तो इसके साथ ही दोस्तों अगर हम अल्टर HD के बार में बात करें तो अल्टर HD अभीता की इस device में अवेलेबल नहीं है इसका मतलब साफ है कि अभीता कि इस device में by default smooth में 60fps और balance HDR और HDR में 40fps gaming का support हमें देखने के लिए मिल जाता है तो चली दोस्तों सबसे पहले हम इस device में smooth plus extreme में एक colorful में match टाड़ करके देख लेते हैं कि हमें इस device में gaming करते समय क्या performance देखने के लिए मिल जाती है हमें इस device में gaming करते समय कोई lag इशू कोई heating इशू जा कोई frame drop जैसे major इशू देखने के लिए मिलते हैं या नहीं तो चली दोस्तों सबसे पहले एक master करके देख लेते हैं जोगें आपके देख लेते हैं जोगें आपके लिए एक लग्वा करके लेते हैं और झाल एक पड़ी मिरे एक नोक भाई नोक कर दी एक पंदा यहाँ पेक नहीं एक यहाँ कि अूलः कि नहीं है रो हो वि हेख चार्देख रहा जहाए गजाए सब्सक्राइब जए भूझ गोजा अबसे निकलो और एगए गाड़ी में बैठे बैंट जाए आठागा उपर से बन्दे आए तो अबड़ी पड़े की लिए कर सकसु तर दो होल olan yahoo जो जहाँ जो सुर्ण दाउनendini एक जा भाल पर मुझाखने से तरह साथ यह कुझाखने सांथ यह संन्गें का सिंह प्रिफ क्राथ यह ड्ला ही झाल जा माल बोटे को एक है मत उन्लिट उन्लिट जने नहें भादागर की लिङन भादाब है झाल फाल है चलो लेट किया रहा था बाई पाओ में मत पाओ में दिक्कत हो जाएगी कि अज़े कि अज़े तुक तुक कौन कर रहा है जला अज़े चाल तुक कि अज़े बाई बाई अज़े आपे तुक कि अन्या उग्पिए अज़े जिले ओाएगी झाल